एयर वाइस मार्शल श्रीवास्तव, आपसे मैं शुरुआत करती हूँ।
देखिए, अभी जो सिचुएशन है और जैसा लग रहा है, ये पहले भी होता रहा है कि चाइना जो मसल फ्लेक्सिंग करता रहा है, ये दिखाता रहा है कि Taiwan के ऊपर हमारा वन चाइना पॉलिसी में अधिकार है। लेकिन मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अभी वो स्थिति नहीं पहुंची है कि चाइना उसके ऊपर रियली कब्जा करने के लिए कोई अटेम्प्ट करे, क्योंकि उसमें एक दिक्कत ये है कि Taiwan और Ukraine की सिचुएशन बहुत अलग है। Taiwan को कोई देश एक्सेप्ट बहुत छोटे मोटे देश रिकग्नाइज करते हैं, बाकी रिकग्नाइज नहीं भी करते हैं, वो यूएन का मेंबर नहीं है। लेकिन Taiwan जो है इलेक्ट्रॉनिक गुड्स का इंडस्ट्रियल पावर है, वहां से वो सोर्स होता है। यूएस के मिलिट्री इक्विपमेंट में भी लगता है, यूरोप के मिलिट्री इक्विपमेंट में भी लगता है। इसलिए Taiwan को बचाना, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में भी उनका दखल है, Taiwan को बचाना, उस आइलैंड को बचाना सबकी जिम्मेदारी है, यूरोप की भी और यूएस की। तो मुझे नहीं लगता कि चाइना के अंदर अभी इतनी शक्ति उठेगी कि वो जाके Taiwan पर अटैक करेगा। ये एक्सपेंशन अपने आप में बहुत डिफिकल्ट है और अगर ये करते हैं तो आप समझ लीजिए कि शंखनाद हो गया है, तीसरे विश्व युद्ध।
हो गया है उसका, अगर ऐसा हो गया तो, तो अगर आ, हम उनकी फ्रीक्वेंट वो फ्लाइट्स देखें जो उनके युद्धपोत से लेकर Taiwan की सीमाओं तक चले जाते हैं चीन के, तो जनरल सेना ये क्या है फिर?
देखिए श्वेता, मिलेनियम गोल रहा है चाइना का। एक उनका जब सीपीसी जो है उनका सौ साल हुआ और उसके बाद उनकी मिलेनियम गोल है, उसके अंदर में चाइना का जो हेजेमनिक तरीके से निकलना है, विश्व के अंदर में पावर है और उनकी जो प्लानिंग है कि 2030 तक अमेरिका को डाउन करके वो एक ओमनी पावर की तरह निकले, तो उसकी मार्च है। और देखिए विंटर ओलंपिक के पास उनके समय सीमा है और उसको एक मौका है। ये ये Taiwan में करेंगे या नहीं करेंगे वो दूसरी बात है, Taiwan के किसी द्वीप को करेंगे, मगर जो जो नाइन डैश लाइन की बात होती है, डैश, एट डैश लाइन की बात होती है, इंडो पैसिफिक की बात होती है, साउथ चाइना सी की होती है, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी को वो शिफ्ट करना चाहेंगे। अब अभी सेंटर ऑफ ग्रेविटी अटलांटिक, ये थोड़ी बड़ी बात है, हाँ। वो ट्रांस अटलांटिक की तरफ है जो रशिया ने किया है, तो ये बहुत बड़ी हलचल है, ये बहुत बड़ा उथल पुथल है। इसको आप लोकलाइज तरीके से देखेंगे तो जो स्ट्रैटेजिक डोमेन के अंदर में जो चीज को समझना है आप नहीं समझ नहीं पाएंगे, क्योंकि ये छोटी बैटल नहीं है, ये बुचा की लड़ाई नहीं है, ये कीव की लड़ाई नहीं है, ये Ukraine की लड़ाई नहीं है, ये पूरे जियो स्ट्रैटेजिक संदर्भ में खास करके पोस्ट पैंडेमिक के अंदर में। और देखिए पूरे विश्व के अंदर में हलचल है, भारत के अंदर हलचल है, भारत के भी हम ऐसा नहीं जो किया चाइना हमारे नदर्न बॉर्डर में, वहां अभी भी चल रही है, वहां भी हलचल है, और पाकिस्तान के साथ हलचल है, श्रीलंका में है, आप पूरे विश्व में जाइए या वेस्ट एशिया में जाइए तो ये हलचल का एक हिस्सा है।
नहीं, इस हिसाब से तो बहुत खुशकिस्मत लगते हैं कि हम हिंदुस्तान जैसे देश में रहते हैं जनरल सिवाच, जहां पर एक तरफ देखिए पाकिस्तान टूट कर बिखर गया, श्रीलंका का हाल सब देख रहे हैं, नेपाल की सुगबुगाहट सब देख रहे हैं, उधर अफगानिस्तान देख लीजिए वहां क्या हो रहा है, चीन के शंघाई में भूखमरी की बात सामने आती है।
यहां पर दिक्कतें हैं, ऐसा नहीं है, महंगाई का मुद्दा है, यहां पर रोजगार का मुद्दा है, उन चीजों पर काम होना है। लेकिन जब हम तुलना करते हैं इन देशों से तो लगता है यार कहीं ज्यादा बेहतर स्थिति में है। लेकिन चाइना क्या इसका फायदा उठाने की कोशिश करेगा? आपको लग रहा है उसकी नीतियों को देखकर?
हाँ, मेरे को श्वेता, मेरे को लगता है कि जो अगर चाइना का और Taiwan का अगर देखा जाए तो Taiwan को चाइना वन चाइना पॉलिसी में समझता है आपका अपना हिस्सा है, वो अनाउंस कर दिया उसने। अमेरिका भी उसको मानता है, भारत भी उसको मानता है। यूनाइटेड नेशन का हिस्सा नहीं है, यूनाइटेड नेशन वेल जो हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन उसका हिस्सा नहीं है। तो ऐसे में अगर जो सिचुएशन अभी हो रही है, जब सबका फोकस है रूस और Ukraine की लड़ाई में, अगर चीन कुछ ना कुछ कर देता है Taiwan पे तो क्या बचा पाएगा उसको? दो तीन बातें। Taiwan एक छोटा टापू है जो कि बहुत नजदीक है चीन के। अगर वो अपने स्ट्रेटेजिक फोर्स से एकदम अटैक कर देता है तो Taiwan के अंदर स्ट्रेटेजिक डेप्थ नहीं है जो Ukraine में थी, तो वो एक छोटा टापू है, उसको घेरा जाना आसान है। मगर मैं ये भी समझता हूं क्योंकि जो जिस प्रकार से अमेरिका को इसका अंदेशा है, जो Taiwan स्ट्रेट क्रॉस करके इसको 24 घंटे से ज्यादा नहीं लगेगा, क्योंकि 24 घंटे तक वो Taiwan को लेगा तो लेगा, नहीं तो नहीं ले सकता। क्योंकि अमेरिका को ये डर है तो उसने दो अपने युद्धपोत, स्ट्रेटेजिक युद्धपोत छोड़े हुए हैं, यूएसएस निमित्ज और USS Ronald Reagan aircraft carrier group. उसको इस चीज का अंदेशा है। मगर कहीं ना कहीं Ukraine और रूस की लड़ाई के बाद चीन के हौसले थोड़े बुलंद है। वो सोचता है कि हम मैं शायद वो सोचता है, देखो ये तो सच्चाई है कि आने वाले समय में कभी ना कभी तो वो Taiwan को लेगा।